प्री दर्शको ममता कीचन रिस्पी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम कच्चे केले कच्चिप्स बनाना बताएंगे बहुत यासान तरीके से तो हमने कच्चे केला ले लिया है अब इसमें कच्चिल का उतार देते हैं चाकू की साहिता से ये सभी छिलका हमने उतार दिया अब पतले पीस में काट लेते हैं इस तरीके हम सभी केले काट लेते हैं सभी केले हमने पतले पीस में काट लिया है अब इसे मठाली में रख लेते हैं आईए इने चानते हैं ओईल अच्छी तरीके गर्म हो चुका है अब कटप हुआ केला हम डाल देते हैं गैस को फ्राइब हाई रखेंगे थोड़ा थोड़ा करके सभी केले हम डाल देते हैं सभी केले हमने कड़ाई में डाल दिया है अब इसे चलाते हुए इस तरीके फराई कर लेते हैं गैस को फ्राइब हाई रखेंगे आप जब भी केले का चिप्स बनाईए तो हाई फ्लेम में बनाईए और ओईल बढ़िया से गर्म होना चाहिए चिप्स का कलर चेंज हो गया है ये देखिए थोड़ा और फ्राई कर लेते हैं जितना इसे फ्राई करेंगे उतना बढ़िया कुरकुरा चिप्स बनेगा ये देखिए इस तरीके हमने फ्राई कर लिया है अब इसे निकाल लेते हैं गैस का फ्लेम बन कर देंगे ये देखिए कितना बढ़िया आवाज आ रही है तो कच्छे केले के चिप्स कुरकुरा बनके तयार हो गया है स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं एक चम्मच चाट मसाला डाल देते हैं अब इसे अच्छी तरीके मिला देते हैं ये देखिए चिपस बनके तयार हो गया है आईए अब सरो करते हैं तो केले की चिपस की रिस्पी आप लोगों को कैसी लगी कमिंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताइए कोई गलतिया हो माफ करिये अगर आज की हमारी रिस्पी आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक कीजिए सेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि हर वीडियो अप तक आसानी से पहुंचे ये देखिए कितना बढ़िया कुरकुरा क्रंचिक रिस में तब तक के लिए बाइबाएबाई